ANIMATION के बारे में है और इस वीडियो के लिए मेरे पास बहुत सारे रिक्वेस्ट आए हैं। किसी ने पूछा ANIMATION VIDEO कैसे बनाते हैं, तो किसी ने पूछा इसके लिए कौन सा सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं, और ऐसे ही बहुत सारे सवाल किए गए मुझसे। तो चलिए आज मैं आपको बताता हूँ ANIMATION के बारे में। अगर आप अपने व्यूअर्स का ध्यान, अटेंशन पूरी तरह अपने वीडियो पर करना चाहते हैं तो इसके लिए ANIMATION एक बहुत ही पावरफुल की है। प्रैक्टिकली अगर आप दो वीडियो बनाते हैं सेम टॉपिक पर, एक में आपने ANIMATION यूज़ किया है और दूसरे में सिंपल टेक्स्ट और इमेजेस, सेम टॉपिक और कंटेंट होने के बावजूद ANIMATION को लोग ज़्यादा पसंद करेंगे। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि किस सॉफ्टवेयर या website की हेल्प से हम ANIMATION बना सकते हैं। मैं आपको तीन सॉफ्टवेयर या website के बारे में बताऊंगा जिससे आप बहुत ही बेहतरीन ब्यूटीफुल ANIMATION बना सकते हैं और आप खुद डिसाइड कर सकते हैं कि इन तीनों में से आपके लिए बेहतर कौन है। नंबर थ्री पर है पाउटून। तो चलिए पाउटून की website पे चलते हैं और देखते हैं कि वहां पर हम ANIMATION कैसे बनाएंगे। www.powtoon.com. Create animated videos and presentation. It's free and it's awesome. Okay, start now. यहाँ पर आप साइन अप कर सकते हैं। मैं सिंपली यहाँ से Facebook से साइन अप करूँगा। ये कोई पाउटून के ऊपर ट्यूटोरियल्स नहीं है कि मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। मैं आपको सिंपली इसका फीचर्स मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि इसमें क्या है और इसका इंटरफेस मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि आप खुद डिसाइड करें कि ये आपके लिए यूज़फुल है या नहीं। तो सिंपली मैं यहाँ पे स्टार्ट टूर है ना, यहाँ पे मुझे बताया जाएगा कि कैसे कैसे प्रोजेक्ट क्रिएट करना है। फिलहाल मैं इसे स्किप कर देता हूँ। थीम्स एंड टेम्पलेट्स आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। बहुत सारे टेम्पलेट्स यहाँ पे ऑलरेडी दिए हुए हैं, या फिर आप ब्लैंक चूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे ब्लैंक चूज़ करूँगा। ये है पाउटून का इंटरफेस। तो चलिए एक छोटा सा प्रोजेक्ट इसमें बनाते हैं। तो सबसे पहले आप स्क्रॉल डाउन करके नीचे आइए, यहाँ से आप बैकग्राउंड चूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ से बैकग्राउंड मैंने चूज़ किया और मैं इसमें पहले कुछ टेक्स्ट इंक्लूड करता हूँ। यहाँ से मैंने टेक्स्ट इंक्लूड किया इसमें, आई लव बिल्ली। ओके, अब इसे आप यहाँ से अरेंज कर सकते हैं, जहाँ भी ड्रैग करके आप इसे डाल दें। अब यहाँ पे कुछ फीचर्स है लेफ्ट साइड में नीचे की तरफ। यहाँ पे अगर देखें तो इंटर एंड एग्जिट यहाँ पे है कि ये जो टेक्स्ट है वो कैसे आएगा और कैसे जाएगा, इस प्रोजेक्ट पेज पे वो कैसे आएगा और कैसे जाएगा। तो इंटर इफेक्ट में अगर हम लोग जाते हैं तो यहाँ पे देखिए ऊपर से नीचे की तरफ, अप डाउन राइट लेफ्ट, मतलब अगर राइट की तरफ करते हैं तो ये राइट की तरफ से आएगा बीच में, एंड राइट कर दिया मैंने, और वैसे ही एग्जिट में मैंने कर दिया, ये लेफ्ट की तरफ जाएगा। ओके, अब अगर इसे हम स्लाइड करके देखें तो आप इफेक्ट देखेंगे, ये यहाँ से आया और ये सेंटर में है और ये यहाँ से चला गया। अब इसमें हम लोग कुछ कैरेक्टर्स इंक्लूड करते हैं। कैरेक्टर्स मैंने यहाँ से ANIMATION कैरेक्टर चूज़ किया इसे अपने हिसाब से अरेंज कीजिए, रीसाइज कीजिए। उसके बाद यहाँ से ओके एंड यहाँ टाइमलाइन में आप देख सकते हैं, टाइमलाइन में अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे जो अभी है नाइन सेकंड तक ये हमारा जो है टेक्स्ट इंक्लूड रहेगा। वैसे ही अगर पॉपअप है तो पॉपअप हमारा लास्ट में आएगा। एंड ये जो म्यूजिशियन है हमारे यहाँ पे, ये इसे मैं कर देता हूँ कि ये दो सेकंड के बाद यहाँ पे आ जाएंगे और लास्ट तक रहेंगे दस सेकंड तक। और ये हमारा जो हार्ट है ये आएगा सिक्स सेकंड पे एंड ये फुल दस सेकंड तक रहेगा। अब यहाँ पे इसे अगर हम स्लाइड करके देखें तो देखिए टेक्स्ट आया एंड ये म्यूजिशियंस आप आए। तो इस तरीके से आप यहाँ से स्लाइड क्रिएट कर सकते हैं। आपको कुछ इंपोर्ट करना है तो यहाँ पे आप इमेजेस इंपोर्ट कर सकते हैं, एक नया पेज इंक्लूड कर सकते हैं यहाँ पे। यहाँ पे और भी बहुत सारे कैरेक्टर्स, बहुत सारी चीज़ें हैं यहाँ पे। वैसे ही यहाँ पे इमेज होल्डर्स है, अगर आपको किसी होल्डर के अंदर इमेज डालना है तो आप वो डाल सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ से मैं कुछ यहाँ पे अपलोड करता हूँ, अपलोड एंड uh, मैंने ये सिलेक्ट किया एंड इसे मैंने सिलेक्ट किया एंड इंसर्ट इमेज। तो ये देखिए इस computer के अंदर ये इमेज इंसर्ट हो गया। तो ये था बेसिक एडिटिंग। आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे फीचर्स हैं, बट बहुत ज़्यादा कैरेक्टर यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, बहुत सारी चीज़ें नहीं है यहाँ पे। बट अगर आप बेसिक्स अगर आप चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं। फाइनली जब आपका प्रोजेक्ट रेडी हो जाए तो आप यहाँ से प्रीव्यू करके देख सकते हैं कि आपका प्रोजेक्ट कैसा दिखेगा। ओके, एंड जब फाइनली आप प्रोजेक्ट क्रिएट कर लेते हैं तो आप यहाँ से एक्सपोर्ट कर सकते हैं। आप सिर्फ इसे ही यूट्यूब पे अपलोड कर सकते हैं क्योंकि ये जो आपका है फ्री अकाउंट है। यहाँ पे अगर आप प्रीमियम अकाउंट लेते हैं तो आपको कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स मिलेंगे। यहाँ पर एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप फ्री या ट्रायल अकाउंट यूज़ करते हैं तो आप इससे बने प्रोजेक्ट का कॉमर्शियल यूज़ नहीं कर सकते हैं, आप इससे यूट्यूब पे मोनेटाइज नहीं कर सकते हैं, इससे अर्निंग नहीं कर सकते हैं। अगर आप इसका कॉमर्शियल यूज़ करना चाहते हैं तो आपको पेड या प्रो प्लान लेना होगा। तो चलिए प्रीमियम अकाउंट की बात अगर हम लोग कर रहे हैं तो इसके प्राइस लिस्ट को हम देख लेते हैं। इसका सबसे कम का जो प्लान है वो ज़ीरो डॉलर का प्लान है, जिसमें बहुत सारी लिमिटेशंस हैं कि आप वाटरमार्क रिमूव नहीं कर सकते हैं, कोई किसी तरह की प्राइवेसी नहीं रहेगी, आपको सपोर्ट नहीं मिलेगा। तो इसका सबसे पहला प्लान जो है, अगर आप एनुअली लेते हैं तो आपको उन्नीस डॉलर पर मंथ पे करने पड़ेंगे, या फिर अगर आप मंथली लेते हैं जो प्रो प्लान है तो आपको fifty nine dollar per month पे करने पड़ेंगे, जिसमें सारे फीचर्स अवेलेबल हैं। आप एच डी डाउनलोड कर सकते हैं, आपको ट्वेंटी म्यूज़िक टून्स मिलेंगे, उसी तरीके से एटीन स्टाइल मिलेंगे अप टू फिफ्टीन मिनट तक। प्रो में आप फिफ्टीन मिनट तक की ही वीडियो ओनली बना सकते हैं।
उसी तरीके से अगर यहाँ पे बिजनेस है तो बिजनेस में अगर आप एनुअली पे करते हैं तो 59 पर मंथ। अगर आप इस प्लान को, बिजनेस प्लान को आप मंथली के हिसाब से यूज़ करते हैं तो 127 डॉलर पर मंथ आपको पे करने पड़ेंगे। इसमें कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स इंक्लूड हो जाते हैं। तो आप अपने हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं कि कौन सा प्लान आपके लिए बेहतर है। तो चलिए, ये था पाउटून के बारे में। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट सॉफ्टवेयर की ओर, जिससे हम व्हाइट बोर्ड ANIMATION बना सकते हैं। नंबर टू पर है वीडियो स्क्राइब। अगर आपको स्केचिंग पसंद है तो ये सॉफ्टवेयर आपका फेवरेट सॉफ्टवेयर होगा। तो चलिए वीडियो स्क्राइब की website पे चलते हैं।
तो सिंपली लिंक बार में टाइप कीजिए www.videoscribe.co और इंटर प्रेस कीजिए।
ये है वीडियो स्क्राइब का website. आप यहाँ से सेवन डेज़ के लिए ट्रायल ले सकते हैं। तो सिंपली आप यहाँ पे ईमेल एड्रेस इंटर कीजिए और साइन अप कीजिए, उसके बाद आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैंने ऑलरेडी डाउनलोड किया हुआ है, मैं आपको उसका इंटरफेस दिखाता हूँ। ये है स्पार्कोल वीडियो स्क्राइब और पहले आपको लॉगिन करने पड़ेंगे जिससे आपने साइन अप किया था। अगर आप ट्रायल यूज़ कर रहे हैं तो आपको इंटरनेट कनेक्शन की ज़रूरत होगी इस सॉफ्टवेयर को यूज़ करने के लिए, तभी आप लॉगिन कर पाएंगे। लॉगिन,
यहाँ पे how to video है तो मैं इसे कट कर देता हूँ।
तो मैं यहाँ से सिंपली क्रिएट न्यू प्रोजेक्ट में जाता हूँ और ये है इसका एडिटिंग इंटरफेस। मैं यहाँ से कुछ इसमें इमेज इंपोर्ट करता हूँ। ये देखिए, इसकी पूरी लाइब्रेरी यहाँ से ओपन हो गई। मैं यहाँ से पीपल्स में जाता हूँ एंड यहाँ से मैं कोई कैरेक्टर सेलेक्ट करता हूँ। फॉर एग्जांपल ये कैरेक्टर मैंने सेलेक्ट किया। इसे आप जहाँ पे भी अरेंज करना चाहें आप अरेंज कीजिए, रीसाइज कीजिए और कैमरा सेट कीजिए। सबसे पहले आप ये चाहते हैं कि ये जो प्रोजेक्ट एरिया है आपका, इसमें ये इमेज यहाँ पे हो। मैंने इसे यहाँ पे कैमरा सेट कर दिया और इसमें मैं कुछ टेक्स्ट इंक्लूड करता हूँ। I want to subscribe believe for you, okay. और इस टेक्स्ट को मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। इसे भी आप अपने हिसाब से रीसाइज कर सकते हैं और मैं इसका भी यहाँ पे कैमरा सेट कर देता हूँ। उसके बाद हम लोग चलते हैं इसकी प्रॉपर्टी में और देखते हैं कि ये कैसे आएगा, कैसे जाएगा, कैसा इफेक्ट होगा। तो सबसे पहले अगर ऊपर में देखें तो यहाँ पे draw, move in and morph, यहाँ पे ड्रॉ का ऑप्शन सेलेक्ट है। मैं इसकी टाइमिंग कुछ यहाँ पे कम कर देता हूँ। मैं चाहता हूँ कि तीन सेकंड में ये ड्रॉ हो जाए या दो सेकंड में ये ड्रॉ हो जाए। एंड ये मैंने सेलेक्ट कर लिया और यहाँ से मैं हैंड सेलेक्ट कर देता हूँ कि ये किस तरह ड्रॉ होगा। ओके, यहाँ से मैं कुछ बेसिक्स हैंड जो है वो सिलेक्ट कर लिया हूँ। आप यहाँ से प्रीव्यू देख सकते हैं कि किस तरीके से ड्रॉ होगा।
और मैंने इंटर प्रेस कर दिया। वैसे ही इमेज में जा कर के मैं इसकी कुछ एडिटिंग कर देता हूँ। यहाँ से मैं चाहता हूँ कि ये जो है हैंड के थ्रू मूव करके आए यहाँ पे। अब किधर से मूव हो, नीचे से उसका ये सेट कर सकते हैं आप। इसकी भी आप ANIMATION टाइमिंग सेट कर सकते हैं। मैं चाहता हूँ कि ये तीन सेकंड के अंदर ये एनिमेट होकर के आ जाए। और यहाँ से भी मैं हैंड सेलेक्ट कर लेता हूँ। मैं ये हैंड सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ से मैंने प्रेस कर दिया। अब इसे मैं प्रीव्यू करके देखता हूँ, देखिए आप कैसा इफेक्ट होगा। पहले ये इमेज है, उसके बाद ये है। तो आप अगर चाहते हैं कि ये पहले हो तो जैसे देखिए इसको सिंपली यहाँ से मैंने ड्रैग करके इससे पहले कर दिया। यहाँ से भी आप प्रीव्यू कर सकते हैं। ये जो टाइमिंग है इसका तीन सेकंड काफ़ी लंबा टाइमिंग है, इस वजह से काफ़ी स्लो आ रहा है। तो ये सॉफ्टवेयर काफ़ी यूज़फुल है, इसमें आप जो है टेक्स्ट इंक्लूड कर सकते हैं, चार्ट इंक्लूड कर सकते हैं, म्यूज़िक इंक्लूड कर सकते हैं। इसमें इसकी इनकी अपनी बहुत सारी म्यूज़िक टून्स अवेलेबल है, आप चाहें तो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, आप इंपोर्ट भी कर सकते हैं अपनी इमेजेस। और इसकी सबसे ख़ास बात यह है कि इसमें जो जो भी इमेज है वो एस वी जी फॉर्मेट में होता है, तो आप इंटरनेट से भी एस वी जी फॉर्मेट में आप डाउनलोड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे कि मैं यहाँ से एक इंपोर्ट करता हूँ एक S V G image, and desktop पे मैंने रखा हुआ है डेस्कटॉप, एंड ये देखिए एस वी जी फॉर्मेट में है ये। तो आप यहाँ से इसे सेट कर दीजिए, आप एस वी जी फॉर्मेट में आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। मैं इसका भी कैमरा यहाँ से सेट कर देता हूँ एंड then इसकी प्रॉपर्टीज़ में जाके मैं ड्रॉ, एंड ये जो ड्रॉ होगा ये तीन सेकंड के अंदर ड्रॉ होगा, और हैंड मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ से। एक्चुअली यहाँ पे और भी बहुत सारे हैं, जैसे कि मैं इसमें जाता हूँ तो ये देखिए यहाँ पे बहुत सारे pen and you know rubber इस तरह के ऑप्शंस यहाँ पे अवेलेबल है। तो आप जो हैंड चाहें वो यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं। मैं सिंपली यहाँ से ये सिलेक्ट करूँगा एंड अगेन मैंने ओके प्रेस किया और ओके प्रेस किया। अब देखिए कि मैंने एस वी जी फ़ोटो जो है वो इंपोर्ट की है, तो ये भी हमारा स्केचिंग प्रॉपर्टी में आ जाएगा। मैं इसे प्ले करता हूँ। तो ये था कि कैसे प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं। अगर आपको इंपोर्ट करना हो तो सिंपली यहाँ से जाइए और पब्लिश, है ना, पब्लिश आप यूट्यूब पे कर सकते हैं, आप सेव नहीं कर सकते हैं इसे। और अगर आप डायरेक्ट यूट्यूब पे अपलोड करते हैं तो ये जो आइकॉन है यहाँ पे वाटरमार्क है वो इसका रह जाएगा। यहाँ पर फिर से मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप इसका कॉमर्शियल यूज़ करना चाहते हैं तो आपको पेड या प्रो प्लान लेना होगा।
तो चलिए अगर हम लोग प्रो की बात कर रहे हैं तो इसकी भी हम लोग प्राइसिंग देख लेते हैं। ये है वीडियो स्क्राइब का प्लान। अगर आप एनुअली पे करते हैं तो आपको 162 डॉलर पे करने पड़ेंगे। अभी एक्चुअली ऑफर चल रहा है, अदरवाइज आपको 198 डॉलर पे करने पड़ेंगे एनुअली। अगर आप इस प्लान को लेते हैं तो आपको तेरह डॉलर पर मंथ पड़ेगा। अगर आप मंथली प्लान यूज़ करना चाहते हैं तो ट्वेंटी नाइन डॉलर आपको पे करने पड़ेंगे। प्रो वर्जन के लिए ये सारे ऑप्शन हैं। आप इसमें वन टाइम पेमेंट भी कर सकते हैं, आप चाहें तो एक बार में ही ख़रीद लें लाइफ टाइम के लिए। तो आपको अभी जैसे ऑफर प्राइस है पाँच सौ अस्सी डॉलर, अदरवाइज six hundred sixty five dollar आपको पे करने पड़ेंगे। तो जितने भी वाइट बोर्ड ANIMATION के सॉफ्टवेयर है उसमें सबसे जो सस्ता सॉफ्टवेयर है वो यही है। तो ये था वीडियो स्क्राइब के बारे में। इसका मेन फंक्शन स्केचिंग है। अगर आपको स्केचिंग पसंद है तो आप इस सॉफ्टवेयर को चूज़ कर सकते हैं। तो चलिए अब नेक्स्ट website की ओर चलते हैं जिससे हम ANIMATION क्रिएट कर सकते हैं। नंबर वन पे है गो एनिमेट। तो चलिए इसकी website पे चलते हैं और देखते हैं कि इसे मैंने नंबर वन पे क्यों रखा है। तो सिंपली आप अपने लिंक बार में टाइप कीजिए गो एनिमेट डॉट कॉम। ये है गो एनिमेट का website जहां पर आप ANIMATION क्रिएट कर सकते हैं। यहां पर भी आपको पहले साइन अप करना होगा, आपको 15 डेज़ का ट्रायल यहाँ पे मिलेगा। मैं आपको सीधे इंटरफेस की तरफ ले चलता हूँ। ये है वीडियो एडिटिंग का इंटरफेस। मेरे पास अभी यहाँ पे ब्लैंक पेज है, मैं यहाँ पे कुछ कैरेक्टर्स डालता हूँ। सबसे ख़ास बात इसकी ये है कि आप यहाँ से जैसे एक कोई कैरेक्टर यहाँ से चूज़ करते हैं, फिर उसकी बहुत सारे कैरेक्टर, उसके बहुत सारे पोज, बहुत सारे इमोशंस अवेलेबल हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे इस कैरेक्टर को सिलेक्ट करता हूँ, ये मेरे टाइमलाइन में आ गई और मैं इसे चाहूँ तो यहाँ से रीसाइज़ कर सकता हूँ अपने अकॉर्डिंग, है ना। मैंने यहाँ से इसे रीसाइज़ किया और अब देखिए जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखिए उससे रिलेटेड बहुत सारे इमोशंस उसी कैरेक्टर के। सबसे ख़ास बात ये, तो उसी कैरेक्टर के यहाँ पे बहुत सारे पोज हैं, बहुत सारे स्टाइल हैं, तो आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं कि आपको किस तरह का चाहिए। यहाँ पे बहुत सारी कैटेगरी है, eat and drink, emotions. Emotions में जैसे देखते हैं इसमें कुछ एनिमेशंस होंगे, कुछ सिर्फ पिक्चर्स होंगे। जैसे ये पिक्चर मैंने सेलेक्ट किया, ओके, ये इमोशंस हैं इसके। अब नेक्स्ट हम लोग चलते इसके इंटर एंड एग्जिट इफेक्ट में, ये जो है हमारे प्रोजेक्ट पे ये कैसे आएगा और कैसे जाएगा। तो ऐड इंटर मोशन, यहाँ पे इंटर मैंने सेलेक्ट किया हुआ है। स्टाइल आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। स्लाइड जो है अभी यहाँ पे स्लाइड है, जैसे कि मैं इसे प्ले करके देखता हूँ, प्रीव्यू अगर हम इसे करते हैं तो ये देखिए सिंपली ये स्लाइड होकर के आया ऊपर से नीचे की तरफ, है ना। इसमें हम कुछ अलग इफेक्ट डालना चाहते हैं तो यहाँ से आप चूज़ कीजिए किस तरह का इफेक्ट आप डालना चाहते हैं। यहाँ पे आप उसको प्रीव्यू करके भी देख सकते हैं कि कैसा इफेक्ट होगा। मैंने ये सिलेक्ट किया वाइप, तो ये इंटर इफेक्ट हो गया। उसी तरीके से अगर हमें एग्जिट इफेक्ट डालना हो तो यहाँ से ऐड में क्लिक करूँगा और ये हमारा एग्जिट इफेक्ट हो गया। तो यहाँ पे भी हम वही रहने देते हैं। अब इसे अगर हम प्रीव्यू करके देखते हैं, ये देखिए कुछ इस तरीके का इफेक्ट आपको यहाँ पर दिखेगा। इसमें आप और भी कैरेक्टर्स इंक्लूड कर सकते हैं और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, प्रॉप्स है यहाँ पे अवेलेबल, टेक्स्ट अगर आपको इंक्लूड करना हो आप टेक्स्ट इंक्लूड कर सकते हैं, है ना। सिंपली डबल क्लिक करके आप इसे एडिट कर सकते हैं। बिलीव फॉर you, इसमें भी आप उसी तरीके से आप इंटर एंड एग्जिट इफेक्ट आप डाल सकते हैं। इन ऐड इंटरमोशन, ये कैसे आएगा और कैसे जाएगा, किस तरफ से आएगा, कैसा इफेक्ट होगा यहाँ से। अगर आपको एक्स्ट्रा पेज इंक्लूड करना हो तो आप यहाँ से एक्स्ट्रा पेज इंक्लूड कर सकते हैं। यहाँ पर और भी बहुत सारे ऑप्शन हैं, आप यहाँ पे इंपोर्ट कर सकते हैं। मीडिया अगर आपको इंपोर्ट करना हो तो आप सिंपली ड्रैग करके यहाँ पे डाल सकते हैं। यहाँ पे कुछ टेम्पलेट्स ऑलरेडी अवेलेबल हैं, उसके अकॉर्डिंग आप एडिटिंग करना चाहते हैं तो आप वो कर सकते हैं। म्यूज़िक आप इंक्लूड कर सकते हैं इसमें, यहाँ पे ऑलरेडी बहुत सारे ट्रैक्स दिए हुए हैं, आप चाहें तो अपनी भी अपलोड कर सकते हैं। तो इसमें जो सबसे ख़ास बात ये है कि इसमें कैरेक्टर्स की जो कलेक्शंस है ना वो बहुत ज़्यादा है, और आप यहाँ से एक सिंपल एक कैरेक्टर चूज़ कीजिए और उसके फिर आपको बहुत सारे स्टाइल, बहुत सारे इमोशंस आपको मिल जाएंगे, ऐड मूवमेंट और भी बहुत सारे ऑप्शन हैं यहाँ पे। तो अगर आपको फाइनली आपका प्रोजेक्ट जो है वो प्रीव्यू करना हो तो आप प्रीव्यू पे क्लिक कीजिए। ये भी जो ट्रायल वर्जन है, अगर आप इसे इंपोर्ट करते हैं तो आप वाटरमार्क रिमूव नहीं कर सकते, इसके लिए आपको पे करना पड़ेगा पहले। यहाँ पर फिर से मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप इसका कॉमर्शियल यूज़ करना चाहते हैं तो आपको पेड या प्रो प्लान लेना होगा। तो इसका भी हम लोग मंथली प्लान देखेंगे। ये देखिए कुछ ऐसा इफेक्ट है यहाँ पर। तो अगर आप प्रोफेशनल टाइप ANIMATION बनाना चाहते हैं तो I think go animate आपके लिए बेस्ट होगा। अब हम लोग देखते हैं कि इसका प्लान कौन-कौन सा है। तो इसका जो सबसे पहला प्लान है गो पब्लिश, जो कि थर्टी नाइन डॉलर पर मंथ का प्लान है। उसके बाद गो प्रीमियम है जिसका सेवेंटी नाइन डॉलर पर मंथ का प्लान है, and go team one fifty nine dollar per month. और इसमें आप देख सकते हैं कि क्या-क्या एक्स्ट्रा फीचर्स है। तो मैंने आपको तीन website के बारे में बताया। नंबर वन पे गो एनिमेट, नंबर टू पे वीडियो स्क्राइब एंड नंबर थ्री पे पाउटून। अगर आपको स्केचिंग पसंद है तो आपके लिए वीडियो स्क्राइब बेस्ट सॉफ्टवेयर होगा और वो काफ़ी सस्ता भी है। तो आप खुद से डिसाइड कर सकते हैं कि आपके लिए कौन सा सॉफ्टवेयर, कौन सा website बेस्ट है। आप उसकी website पे विजिट कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है। तो ये था कि कैसे ANIMATION क्रिएट करते हैं और उसके लिए कौन सा सॉफ्टवेयर या website यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर मेरी एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग प्लीज़ ऐसे कमेंट या ऐसे सवाल मत पूछना कि वीडियो स्क्राइब का you know crack कहाँ मिलेगा या फिर या फिर गो एनिमेट का वाटरमार्क कैसे रिमूव करेंगे, इस तरह के क्वेश्चंस, या फिर फ्री में कहाँ से मिलेंगे, इस तरह के क्वेश्चंस प्लीज़ आप प्लीज़ मत पूछना क्योंकि मेरे पास इसके जवाब नहीं है। तो I think ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा अगर आप ANIMATION में इंटरेस्टेड हैं तो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। ऐसे ही और भी अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने से फ़ायदा ये होगा कि मैं जब भी कोई नई वीडियोस अपलोड करूंगा तो आपको उसकी नोटिफिकेशन आ जाएगी। तो इस तरीके से आप मेरी कोई भी वीडियो मिस नहीं कर सकते हैं। तो आपने अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप पहले सब्सक्राइब कर लें, और अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब किया हुआ है तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। And finally you know thank you for watching.